हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 27 अगस्त, साथ ही संडे है और संडे को हम करते हैं वीकली रिवीजन। तो आज के इस वीडियो में हम मंडे टू सैटरडे तक यानी कि 21 से 26 अगस्त तक ऑलरेडी जिन करंट अफेयर के क्वेश्चंस का डिस्कशन कर लिया है उससे सेलेक्ट हुए 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने रखे हैं। वीडियो को आप लोगों को लास्ट तक देखना है और लास्ट में ये बताना है कि इस 40 में से आप लोगों ने कितने सही अटेम्प्ट किए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। केंद्रीय मंत्री है जो कि अश्विनी वैष्णव, इन्होंने भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड डाकघर यानी कि पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन ये किया है कर्नाटक की कैपिटल बैंगलोर में। 45 दिन का समय लगा इसे बन करके तैयार करने में। एल एन टी और आई I T Madras के द्वारा बन करके ये तैयार किया गया है। एल एन टी ये वही कंपनी है जिसने दुनिया की सबसे ऊंची जो प्रतिमा है ना, statue of unity, Sardar Patel की प्रतिमा है, ये भी इसी ने ही बनाई है। यदि हम बात करें बैंगलोर के करंट अफेयर की, तो यहाँ भारत की स्पेस एजेंसी इसरो का मुख्यालय है जिसने कि रिसेंटली चंद्रयान थ्री लॉन्च किया है। स्टेच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी यानी कि केम्प घोड़ा की प्रतिमा यही है। डब्ल्यू एच ओ ने हेल्दी सिटीज अवार्ड से इसे सम्मानित किया है। ट्रैफिक इंडेक्स में पूरी दुनिया में तो टॉप पर लंदन है भारत की तरफ से, और लंदन के बाद दूसरे स्थान पर बैंगलोर है। भारत की पहली गर्ल्स फुटबॉल एकेडमी भी इसी बैंगलोर में स्थापित की गई है। और एक और चीज मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि वीकली करंट अफेयर की क्लास ना हम छोटी से छोटी रखने की कोशिश करते हैं। daily current affairs की ड्यूरेशन 15 से 20 मिनट की होती है, जहां हम 10 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कोशिश यही रहती है वीकली रिवीजन में कि 15 से 20 मिनट के अंदर आपके 40 क्वेश्चन हो सकें। तो ऐसे स्टूडेंट जो पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, हम उतनी डिटेल में नहीं जाएंगे जितना डेली जाते हैं, क्योंकि संडे की क्लास आपकी रिवीजन वाली होती है। साथ ही यदि आप चाहते हैं कि डेली जो आपने करंट अफेयर पढ़ा है उसकी पीडीएफ आपको मिल जाए, तो पीडीएफ के लिए आप Kalyani ma'am official channel Telegram में ज्वाइन कर लें, जिसमें ऑलरेडी पचपन हजार स्टूडेंट फॉलो कर रहे हैं। आप भी जुड़ सकते हैं। डेली की क्विज और पीडीएफ मैं आपको वहीं पर शेयर करती हूँ। कोलकाता में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन इस साल के लास्ट तक चलेगी। तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद में भारत का पहला गोल्ड एटीएम ओपन किया गया है और मुंबई में भारत का पहला अंडर वाटर टनल। किस मंत्रालय ने पीएम उषा abhiyan की शुरुआत की है? तो रिसेंटली पीएम उषा abhiyan की शुरुआत ये की गई है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी फुल फॉर्म बनती है पीएम से प्रधानमंत्री उच्च शिक्षा abhiyan. इसका उद्देश्य है राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में उच्च शिक्षा तक पहुंच, समानता और उत्कृष्टता बढ़ाना है। दुनिया का पहला थ्री डी अग्निबाण रॉकेट ये कहाँ से लॉन्च किया जाएगा? श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया जाएगा इसे। और इसी श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से भारत की जो तीसरा चंद्रयान मिशन था ये 14 जुलाई को लॉन्च किया गया था। आगे चलते हैं। वनों को बढ़ावा देने के लिए और जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई लड़ने में योगदान देने के लिए अमृत वृक्ष आंदोलन की शुरुआत किसने की है? तो असम सरकार के द्वारा ग्रीनरी को बढ़ावा देने के लिए प्रोग्राम है जिसका उद्देश्य है एक करोड़ पौधे एक ही दिन लगाना। असम जिसकी राजधानी दिसपुर, मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा हो जाएंगे।
असम में स्थित है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि एक सिंग वाले गेंडे के लिए फेमस हो जाएगा। हाल ही में आईसीसी पुरुष T twenty players ranking release की गई, जिसमें कि भारत के सूर्य कुमार यादव को पहला स्थान मिला है। आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल स्थापना 1909, मुख्यालय Dubai UAE, headquarter Dubai UAE में है। अध्यक्ष इसके ग्रेग बार्कले हो जाएंगे। और करंट से यदि आप रिलेट करें तो आईसीसी मेंस वर्ल्ड कप इस साल का जो 2023 का, ये भारत होस्ट करने जा रहा है, जबकि पिछले साल आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप ये ऑलरेडी हो चुका है 2022 वाला, जिसमें कि विजेता ऑस्ट्रेलिया रहा था और इस प्रतियोगिता का जो आयोजन है ये किया गया था न्यूजीलैंड में। ठीक है, आगे चलते हैं। हाल ही में विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व फोटोग्राफी दिवस जो कि मनाया जाता है 19 अगस्त को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फोटोग्राफी, जो लोग इंटरेस्टेड है फोटोग्राफी में, फोटोग्राफी के क्षेत्र में जिन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, उनकी सराहना करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। मनाए जाने की शुरुआत अठारह में फ्रांस से हुई थी। जी ट्वेंटी फिल्म फेस्टिवल जिसकी शुरुआत की गई है दिल्ली से, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली के बारे में नहीं जानेंगे, हम जानेंगे जी ट्वेंटी के बारे में। जी ट्वेंटी जो है ना, ये यूरोपियन यूनियन और उन्नीस देशों का ये समूह है और इसमें ना इसकी थीम एग्जाम का पार्ट बन रही है, अभी टीचर एग्जाम में भी पूछा गया था, one earth one family one future, यानी कि एक पृथ्वी एक परिवार और एक भविष्य, ये थीम के साथ ही शुरू हुआ है। महाराष्ट्र सरकार ने पहली बार उद्योग रत्न अवार्ड से सम्मानित किया है किसे? रतन टाटा जी को, क्योंकि पहली बार इस उद्योग की शुरुआत की गई है। इंडस्ट्रियल क्षेत्र में इनके द्वारा दिए गए कंट्रीब्यूशन के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। असम वैभव अवार्ड 2022 से भी रतन टाटा सम्मानित किए गए थे, जबकि असम वैभव अवार्ड 2023 से इस साल तपन सकैया सम्मानित किए गए हैं। लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड के पहले विजेता नरेंद्र मोदी थे, इस बार आशा भोसले सम्मानित की जा रही हैं। और अभी तिलक अवार्ड ये मिल रहा है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। भारत रत्न अंबेडकर अवार्ड से योगी आदित्यनाथ को सम्मानित किया गया है, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। किस देश ने फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है? तो फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप जो कि अभी जीत लिया है स्पेन ने। स्पेन की जो महिला टीम है इसने इंग्लैंड को हराया है। इंग्लैंड को एक जीरो से मात देकर के ये खिताब अपने नाम कर लिया है। ठीक है, और फीफा महिला विश्व कप इसका ये नौवां संस्करण था, जो कि बीस से 20 जुलाई से 20 अगस्त तक आयोजित किया गया। दो कंट्री ने होस्ट किया है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ने। स्पेन यूरोप महाद्वीप का देश है, इसकी capital Madrid, currency euro, prime minister Pedro Sanchez हो जाएंगे। यहाँ ना जिब्राल्टर जल संधि की लोकेशन मैंने आपको बताई है, जिसके माध्यम से फिर यहाँ ऊपर में यूरोप और नीचे में अफ्रीका सेपरेट हो जाता है। तो स्पेन और मोरक्को के बीच में ये जिब्राल्टर जल संधि आप लोगों को याद रख लेनी है। अर्जेंटीना जो है ये फीफा मेंस वर्ल्ड कप 2022 का विजेता है। Germany FIH hockey men's world cup 2022 का विजेता है। Australia ICC women's world cup 2022 का विजेता है। दुनिया का पहला ह्यूमनाइड पायलट पीबोट किसने लॉन्च किया है? तो ये साउथ कोरिया के द्वारा लॉन्च किया गया है और इसे इंसानों, सर्वश्रेष्ठ इंसानों से भी बेहतर हवाई जहाज उड़ा सकता है और ह्यूमनाइड कार भी ये चला सकता है और युद्धपोत और पनडुब्बियों को भी कमांड कर सकता है। साउथ कोरिया जिसकी capital Seoul, currency South Korean won है, 5G नेटवर्क लॉन्च करने वाला दुनिया का पहला देश ये साउथ कोरिया ही है। इसने स्वदेश विकसित नूरी रॉकेट अभी रिसेंटली लॉन्च किया था। आगे चलते हैं, केंद्र सरकार ने बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों की स्थिति पर निगरानी रखने के लिए रियल टाइम जानकारी प्रदान करने के पर्पज से कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इस ऐप को ना आप वन लाइनर फॉर्मेट में याद रख सकते हैं। इसका नाम क्या है? Earth watch. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब माफ कीजिएगा, अर्थ वॉच नहीं है, फ्लड वॉच ही है। फ्लड वॉच ये लॉन्च किया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं, हाल ही में मालाबार नेवल एक्सरसाइज 2023 किस देश में आयोजित किया गया है? तो ये जो मालाबार एक्सरसाइज है, पहली बार इसकी मेजबानी ये कर रहा है ऑस्ट्रेलिया। मालाबार एक्सरसाइज जो कि क्वाड कंट्रीज के बीच में होने वाली नेवल एक्सरसाइज है, ये क्वाड कंट्रीज में जापान शामिल है, ऑस्ट्रेलिया शामिल है, इसमें अमेरिका शामिल है और इंडिया भी इसमें शामिल हो जाएगा। आगे चलते हैं, हाल ही में जबरदस्त बारिश और भूस्खलन यानी कि लैंडस्लाइड के कारण किस राज्य ने आपदा घोषित की है? राज्य आपदा रिसेंटली हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा घोषित कर दी गई है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश जिसकी राजधानी शिमला, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल हो जाएंगे। चर्चे में रहा युद्धपोत विंध्यगिरी, जिसे अभी हाल ही में हमारे प्रेसिडेंट ने लॉन्च किया है, ये किस प्रोजेक्ट के तहत बना है? प्रोजेक्ट 17A अल्फा, ए का मतलब अल्फा है। इस प्रोजेक्ट 17A के तहत टोटल 6 युद्धपोत बनाए जा रहे हैं, जिसका नाम हिमालय की पहाड़ी श्रृंखला के नाम पर रखा गया है। नीलगिरी, हिमगिरी, उदयगिरी, दूनागिरी, तारागिरी। अभी जो छठवीं है ना, ये हो जाएगी विंध्यगिरी, तो इसका भी नाम आप यहाँ से याद रखें। जबकि प्रोजेक्ट 75 के तहत जो 6 स्कॉर्पियन पनडुब्बी बनी है, उसका नाम मैंने आप लोगों को क्या बताया था? कलवरी, करंज, कंडेरी, वेलावागीर, वगशीर, है ना। आगे चलते हैं, आरबीआई ने लावारिस जमा यानी कि अनक्लेम्ड डिपॉजिट रकम को ट्रैक करने में मदद के लिए जिस वेब पोर्टल की शुरुआत की है, इसका नाम है उद्गम। उद्गम की फुल फॉर्म बनती है unclaimed deposit gateway to access information. RBI बैंकों का बैंक है जिसके गवर्नर वर्तमान में शक्तिकांत दास हो जाएंगे। साउथ इंडियन बैंक के जो एमडी सीईओ बने पीआर शेषाद्री बने हैं। उन्नीस सौ उनतीस में इस बैंक की स्थापना हुई, त्रिशूर में इसका मुख्यालय हो जाएगा। रिसेंटली कन्याकुमारी का प्रोडक्ट है मैटी केला, जिसे जीआई टैग मिला है। इसके अलावा कन्याकुमारी लौंग को भी जीआई टैग मिल चुका है। वैसे जीआई टैग दिए जाने की शुरुआत ना 2004 से हुई थी, पहली बार दार्जिलिंग की चाय को मिला था। ठीक है, आगे चलते हैं। अभी रिसेंटली किस स्पेस एजेंसी का लूना 25 अंतरिक्ष यान चंद्रमा की सतह पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया है? तो ये लूना 25 ये रॉस कॉस्मोस जो कि रशिया की स्पेस एजेंसी है, इसके द्वारा लॉन्च किया गया इसका चंद्रयान मिशन था जो कि रिसेंटली फेल हुआ है। सोयूज 2.1 भी रॉकेट के माध्यम से भेजा गया था। रशिया की capital Moscow, currency rouble, president Vladimir Putin हो जाएंगे। रिसेंटली सीखो कमाओ योजना की शुरुआत किसने की है? तो मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं जिनका नाम है शिवराज सिंह चौहान, इनके द्वारा सीखो कमाओ योजना की शुरुआत है जो कि की गई है। युवाओं को ट्रेनिंग के साथ साथ इसमें पेमेंट भी दी जाएगी। स्किल यानी कि कौशल ट्रेनिंग, स्किल ट्रेनिंग, कौशल ट्रेनिंग वही है जो कि इसमें युवाओं को प्रोवाइड कराई जानी है। अठारह से उनतीस साल के युवाओं के लिए शुरू की गई है। मध्य प्रदेश के करंट अफेयर की यदि हम बात करें तो यहाँ मध्य प्रदेश में जो खंडवा है, मध्य प्रदेश के खंडवा में नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा फ्लोटिंग प्लांट बनने जा रहा है, सोलर तैरता हुआ solar plant. Khelo India youth games का पांचवा संस्करण यही हुआ जिसमें कि महाराष्ट्र टॉप पर था। एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल यहाँ मंदसौर में, उनचासवें क्रम का खजुराहो महोत्सव भी यही हुआ। हवाई मार्ग के माध्यम से तीर्थ यात्रा कराने वाला राज्य ये है, पहला राज्य। और सीएम राइज स्कूल ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा स्थापित होने जा रही है। ठीक है, आगे चलते हैं। Recently Bharat petroleum corporation limited BPCL के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो रिसेंटली जो क्रिकेटर, पूर्व क्रिकेटर, माफ कीजिएगा, सचिन तेंदुलकर का आगे डिस्कशन आएगा जब हम इलेक्शन कमीशन डिस्कस करेंगे। तो इसमें से राहुल द्रविड़ ये बनाए गए हैं बीपीसीएल के नए अध्यक्ष। ये सार्वजनिक क्षेत्र की तेल और गैस कंपनी है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। सचिन तेंदुलकर, इन्हें चुनाव आयोग ने अभी recently state sorry state icon नहीं है, ये नेशनल आइकन के रूप में नियुक्त किए गए हैं। सौरव गांगुली त्रिपुरा के ब्रांड एम्बेसडर है। महेंद्र सिंह धोनी, ये गरुड़ एरोस्पेस ने इन्हें ड्रोनी ड्रोन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। दुनिया का सबसे ऊंचा मोटरेबल सड़क का निर्माण कहाँ किया गया है? तो ये किया जाना है लद्दाख में, पूर्वी लद्दाख में। पहले उमिंगला दर्रे में था लेकिन अब ये बनाया जाना है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा पूर्वी लद्दाख में। पूर्वी लद्दाख, यदि लद्दाख की हम बात करें तो इसके उपराज्यपाल का पदभार अब संभाल रहे हैं बीडी मिश्रा। एशिया के सबसे बड़े पार्क के रूप में लंदन बुक ऑफ रिकॉर्ड में किसने अपना नाम दर्ज किया है? तो भारत का जो Indira Gandhi memorial tulip garden है श्रीनगर का, इसने अपना नाम दर्ज कर लिया है। रॉक गार्डन ये चंडीगढ़ में जो कि नेकचंद के द्वारा बनवाया गया। अमृत उद्यान दिल्ली में है, पहले जिसे मुगल गार्डन के नाम से जाना जाता था। भूल भुलैया उद्यान का उद्घाटन ये स्टेच्यू ऑफ यूनिटी के पास में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया था। लगातार दूसरा अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप जीतने वाली भारत की पहली महिला पहलवान ये बन गई है अंतिम पंघाल, जो कि हरियाणा के हिसार की रहने वाली है। लवलीना बोरगोहन बॉक्सिंग से रिलेटेड है, मीराबाई चानू वेट लिफ्टिंग से, पीवी सिंधु बैडमिंटन से रिलेटेड हो जाएंगी।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डिजी यात्रा पाने वाला नॉर्थ ईस्ट का पहला एयरपोर्ट कौन बना है? तो ये बना है असम का गुवाहाटी एयरपोर्ट। डिजी यात्रा सुविधा के बारे में पहले भी मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें बोर्डिंग के दौरान, चेक इन के दौरान ना लंबी लंबी लाइनों पर खड़े रहने की जरूरत नहीं पड़ती, मतलब कि आपकी फेस ही आपकी आइडेंटिटी है, फेस स्कैनिंग के जरिए आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाते हैं। असम के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। डोनी पोलो एयरपोर्ट ये अरुणाचल प्रदेश का एयरपोर्ट है जो कि वहां का पहला ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट था। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। देवधर एयरपोर्ट कहाँ है? झारखंड में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उद्घाटन किया। और डिजी यात्रा सुविधा की शुरुआत वैसे दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से की गई थी। हाल ही में किस राज्य ने 100 साल पुरानी संगीत विरासत मेहर बैंड पुनर्जीवित किया है? तो ये मध्य प्रदेश का पुराना 100 साल पुराना संगीत विरासत है। आईसीसी पुरुष टेस्ट वर्ल्ड कप 2023 के लिए जो शुभंकर है लॉन्च हो चुका है, ये होगा क्रिप्टोवर्स। इस साल होना है भारत में, बता ही चुकी हूँ, तेरहवा इसका एडिशन होगा। और आईसीसी के बारे में जस्ट हमने डिस्कस किया ही है अभी थोड़ी देर पहले, तो वीडियो को यहाँ से लेंदी मैं नहीं करूंगी। Live FIFA men's world cup जो अभी हुआ था जिसमें कि विजेता अर्जेंटीना थी, इसका मस्कट लाइव था। अभी जो स्पेन विजेता रहा है फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप में, उसका मस्कट तजुनी था। Next year summer Olympic host करने जा रहा है फ्रांस 2024 में, इसका मस्कट लॉन्च हो चुका है जो कि है फ्रीजियन कैप। आगे चलते हैं, ओणम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो ओणम उत्सव जो कि केरल में मनाया जाने वाला एक कृषि महोत्सव है, मतलब कि राजा महाबली की स्मृति में मनाया जाता है, राज्य का कृषि पर्व ये कहलाता है। केरल जिसकी राजधानी तिरुवनंतपुरम, मुख्यमंत्री पिनरई विजयन, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हो जाएंगे। असम में बिहू फेस्टिवल और अंबुबाची फेस्टिवल, छत्तीसगढ़ में हरेली और छेरछेरा, मणिपुर में संघाई और सिरुलिली फेस्टिवल हमने पढ़ा है। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में रेथा थाविसन को चुना गया है, इसके पहले प्रत्युत चान ओचा थे। थाईलैंड जिसकी कैपिटल बैंकॉक करेंसी बहत हो जाएगी। अनवर उल हक ये रिसेंटली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने हैं और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ये हो जाएंगे बेंजामिन नेतन्याहू। चांद के दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर सफलतापूर्वक लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला देश ये बन गया है भारत। चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ था, सक्सेसफुली इसने साउथ पोल पर लैंडिंग कर ली है। आगे चलते हैं, चुनाव आयोग ने नेशनल आइकन किसे बनाया है? तो सचिन तेंदुलकर को चुनाव आयोग ने नेशनल आइकन बनाया है। चुनाव आयोग जिसकी स्थापना 25 January 1950 में हुई, इसलिए 25 January को हम नेशनल वोटर्स डे यानी कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाते हैं। मुख्यालय दिल्ली में है, राजीव कुमार इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। पंकज त्रिपाठी हुआ करते थे इसके पहले नेशनल आइकन। सौरव गांगुली त्रिपुरा के ब्रांड एम्बेसडर, मैथिली ठाकुर ये बिहार खादी की ब्रांड एम्बेसडर हो जाएंगी। नेक्स्ट चलते हैं, ब्रिक्स समिट जो कि इस साल हो रहा है साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका का जोहान्सबर्ग इसे होस्ट कर रहा है, जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर शामिल हुए हैं नरेंद्र मोदी। ब्रिक्स पांच देशों का संगठन है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. इस बार की थीम है intra BRICS cooperation for continuity, consolidation and consensus. South Africa जिसकी तीन कैपिटल है, केप टाउन, प्रिटोरिया और ब्लूमफोंटेन, करेंसी इसकी साउथ अफ्रीकन रैंड हो जाएगी।
आगे चलते हैं। एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये रिसेंटली बन गए हैं जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। इसके पहले शिव कुमार सिंह थे और इसके भी पहले आदर्श कुमार गोयल थे। डी वाई चंद्रचूड़ ये तो भारत के पचासवें क्रम के मुख्य न्यायाधीश हो जाएंगे। एनजीटी जिसे पर्यावरण अदालत कहा जाता है, 2010 में स्थापना हुई, नई दिल्ली में इसका मुख्यालय हो जाएगा। विश्व जल सप्ताह 2023 ये कब से कब तक मनाया गया है? तो ये 22 से 24 अगस्त तक मनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस बार की थीम है seeds of change innovation innovative solution for a water wise world. World water day जो कि 22 मार्च को मनाया जाता है। आगे चलते हैं, खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदला गया है और ये बदल करके अस्मिता लीग कर दिया गया है। आगे चलते हैं, चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम क्या है? तो विक्रम है और रोवर का नाम इसमें प्रज्ञान है। ठीक है, तो ये चंद्रयान टू में भी था, ये सेम है, बदला नहीं है। रोवर है प्रज्ञान और लैंडर है विक्रम। जुरोंग ये चाइना का जो मून मिशन था ना, इसका रोवर था। आर्टेमिस टू ये नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी, इसके चंद्रयान का मिशन का नाम है। वाईकॉम 18 ने अपना डिजिटल वर्टिकल का सीईओ ये बना दिया है किरण मणि को। वाईकॉम 18 जिसकी स्थापना 2009 में की गई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर, ज्योतिष एस पांडे इसके सीईओ हो जाएंगे। ठीक है, और नील मोहन की यदि मैं बात करूं तो ये यूट्यूब के सीईओ हैं। सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट के और सुंदर पिचाई ये हो जाएंगे गूगल के। एफआईएच पुरुष हॉकी रैंकिंग में कौन सी देश टीम आ, किस देश की पुरुष टीम इसमें टॉप पर है? तो इसमें टॉप पर हो जाएगी नीदरलैंड। भारत को इसमें तीसरे स्थान पर रखा है। एफआईएच यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन 1924 में स्थापना हुई, लॉजन स्विट्जरलैंड में मुख्यालय और तैयब इकराम इसके अध्यक्ष हैं। हालांकि फीफा की जो मेंस रैंकिंग रिलीज की गई थी इसमें अर्जेंटीना टॉप पर है, इसमें भारत अभी तो 99 प्लेस पर है। आगे चलते हैं, यूट्यूब पर दुनिया पर सबसे अधिक देखा जाने वाला लाइव स्ट्रीम वीडियो चंद्रयान थ्री बना है। वैसे कल ही क्वेश्चन ये मैंने बताया था, चंद्रयान थ्री एलवीएम से लॉन्च किया गया है श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से। आगे चलते हैं, भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व ये बना है धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व। और बावनवा था रामगढ़ विषधारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी राजस्थान का, तिरपनवा था उत्तर प्रदेश का रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, चौवनवा बना है राजस्थान का ये। आगे चलते हैं, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन टॉप पर है? तो इंदौर इसमें टॉप पर है। दस लाख से आबादी, दस लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की लिस्ट में इंदौर है, आगरा है, फिर थाने है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने रिपोर्ट रिलीज की है। बैंगलोर ये ट्रैफिक इंडेक्स में टॉप पर है, दिल्ली सीसीटीवी से निगरानी के मामले में। मुंबई, मुंबई ये अंडर टनल बन रही है भारत की पहली यहाँ, है ना। मैंने कल आपसे पूछा था फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 किसने जीता है? तो स्पेन ने जीता। आज का सवाल है, एशिया में पहली बार किस परमाणु रिएक्टर को, रिएक्टर सेंटर को जनता के लिए म्यूजियम में परिवर्तित किया जा रहा है? तो इसका आंसर जो भी हो आप कमेंट बॉक्स में बताएं। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.